बहुत सारे भाई यही कमेंट कर रहे थे कि यार नूब भाई एक मैप बना के हमें दिखाओ कि हम मैप कैसे बनाएं। तो मैंने बोला कि यार आपके लिए एक वीडियो लेके आऊँगा। तो आज वीडियो आ चुका है पब्लिक। इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को एक मैप बना के दिखाऊंगा कि आप लोग कैसे मैप बनाओगे इजीली तरीके से, सही है, बहुत ही आसान तरीके से। टू वी टू का बनाना है चाहे आपको फोर वी फोर का बनाना है। तो यार आप लोगों ने ये बंद कैसे करना है, जैसे मैंने इसको बंद किया हुआ है चारों तरफ से, ये वाला जो डिवाइस है ये मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ ये कौन सा डिवाइस है। ये वाला आप लोगों ने यहाँ से आ जाना है, यहाँ से आने के बाद आप लोगों ने Gameplay device के ऊपर क्लिक करना है और ये वाला जो डिवाइस है सेकंड नंबर पर, इसका नाम है ऑब्स्ट्रक्शन डिवाइस। इसको आप लोगों ने यूज़ के ऊपर क्लिक करना है। इस तरह आप लोग यूज़ कर सकते हो और यहाँ पे आप लोग इसको लगा सकते हो। अब आप लोगों ने इसका लेंथ कैसे बढ़ाना है कि भाई बहुत ज़्यादा दूर तक जाए ये, आप लोगों ने इसके सेटिंग में आ जाना है और यहाँ पे इसका जो ऑब्स्ट्रक्टिंग लेंथ है इसको मैक्स कर देना है और ये नीचे वाला हाइट है इसको भी मैक्स करना है, इसको सेव कर देना है। तो इस तरह आप लोगों का होगा। अब क्या होगा कि इससे बाहर कोई भी बंदा नहीं जा पाएगा। ये जो लगा हुआ है ना, ये देखो मैं स्टार्ट करके भी आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो ये देखो पब्लिक, इससे बाहर कोई भी बंदा नहीं जा पाएगा। तो यहाँ पे देखो मैं यहाँ से जाता हूँ लेकिन मैं इसके बाहर नहीं जा पाऊंगा। तो इस तरह आप लोग यानी कि अपना जो लिमिट है, अपना एरिया वगैरह बना सकते हो। तो काफ़ी मज़े का है ये भी, क्योंकि बहुत से लोगों ने फोर वी फोर मैप का बोला था कि बनाओ, तो ये मैप मैं इसीलिए बना रहा हूँ कि आपको आसानी से समझ आ सके। तो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, आप लोगों ने अगर स्कोड हाउस का बनाना है, किसी का भी बनाना है, सही है, तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक स्कोड हाउस यहाँ पे लगा लेता हूँ और एक को एक स्कोड हाउस वहाँ पे लगा लेता हूँ। तो सबसे पहले इजीली आप लोगों ने यहाँ पे आ जाना है। यहाँ से आने के बाद आप लोगों को ये घर वगैरह देखने को मिल जाएंगे। तो आप लोगों ने ये वाला जो स्कोड हाउस है कोई सा भी आप लोग लगा सकते हो, यूज़ करना है। और यहाँ पे मैं इसको लगा देता हूँ। जैसे ही एक लगाऊंगा दोबारा ऑप्शन मिलेगा कि लगा सकते हो। अगर आप दोबारा यहाँ पे नहीं लगाना चाहते, ये क्रॉस का निशान है, इसको क्रॉस कर देना है, दोबारा वहीं पे आप लोगों ने चले जाना है। तो यहाँ पे आने के बाद दोबारा से आप लोगों ने यहाँ से स्कोड हाउस के ऊपर क्लिक करना है और यूज़ के ऊपर क्लिक कर देना है। तो इस तरह यहाँ पे आप लोगों का दो स्कोड हाउस आपके यहाँ पे रेडी हो चुके हैं। अब आप चाहते हो कि भाई टीम नंबर वन यहाँ पे हो, टीम नंबर टू यहाँ पे हो, तो अब आप लोगों ने ये कैसे सेट करना है, बहुत ही आसान है। आप लोगों ने सबसे पहले यहाँ पे आ जाना है। जैसे ही आप नीचे आ जाओगे तो आप लोगों ने यहाँ पे रिस्पॉन डिवाइस लगाना है। ये वाला जो फर्स्ट डिवाइस है इसका नाम है भाई स्पॉन पॉइंट डिवाइस। ये फर्स्ट डिवाइस है जिसके ऊपर यहाँ पे क्लिक आ रहा है। इसको आप लोगों ने नीचे यूज़ के ऊपर क्लिक करना है। और अगर आप चाहते हो कि भाई जो बंदे हैं वो रिस्पॉन यहाँ से बाहर से हो या फिर अंदर से हो, तो आपको जहाँ से रिस्पॉन करने हैं आप लोगों ने वहाँ पे डिवाइस लगाना है। इसके बाद इसको आप दूसरा आप नहीं लगा सकते, ये आप एक ही डिवाइस लगा सकते हो एक टीम के लिए। अगर आपके पास चार टीमें हैं तो आप चारों जगह ये वाला डिवाइस लगा लो, सही है। इसका सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। तो एक से यानी कि एक डिवाइस हमारा लग चुका है, तो आप लोगों ने क्या करना है, इसके सेटिंग में जाना है। तो ये आप लोगों को ऑप्शन दिख रहा है सेटिंग वाला, इसके ऊपर जैसे ही आप क्लिक करते हो इसके बाद आप लोगों को यहाँ पे लिखा हुआ है अप्लाईएबल टीम।
आप लोगों ने क्या करना है, इसको सिंगल टीम करना है और यहाँ पे आप लोगों ने सिंगल टीम पे करके इसको टीम नंबर दे देना है। तो मैं इसको भाई दे देता हूँ team number one. Team number one देने के बाद इसको आप लोगों ने कुछ भी नहीं करना है, सबसे पहले सेव कर देना है। सेव करने के बाद ये आपका जो रिस्पॉन डिवाइस है ये सेट हो चुका है टीम नंबर वन के लिए। और इसके बाद आप लोगों ने क्या करना है, दोबारा से अगर आप चाहते हो कि भाई दूसरा टीम यहाँ से रिस्पॉन हो तो आप लोगों ने यहाँ पे नीचे आ जाना है और यहाँ से नीचे आने के बाद अंदर चले जाना है। इजीली आप लोग यहाँ पे भाई नजर ही नहीं आ रहा। अंदर जाने के बाद दोबारा आप लोगों ने क्या करना है, यहाँ पे ये जो रिस्पॉन डिवाइस है इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ से यूज़ के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे आप लोगों ने लगा देना है। तो इस तरह आपका एक टीम वहाँ से होगा, एक टीम आपका रिस्पॉन यहाँ से होगा। तो इसके सेटिंग में जाना है और यहाँ से करना है सिंगल टीम और यहाँ पे इसको टीम टू कर देना है। आपके पास जितने भी टीम होंगे आप लोगों ने कहीं से भी रिस्पॉन करना है तो आप लोगों ने उसका ऐसे डिवाइस लगाने और यहाँ पे ऊपर आप लोगों ने ये जो टीम नंबर है ये लाजमी देने हैं। टीम वन है तो टीम वन करना है। अगर आपके पास टीम चार है यानी सोलो का बनाना चाहते हो तो यहाँ पे team one, team two, team three, team four बनाओ। ऐसा नहीं है कि भाई आप लोग एक टीम को नंबर दो बाकियों को छोड़ दो तो फिर यहाँ पे आपका जो मैप है उसमें गड़बड़ हो जाएगा। तो इजीली इसको मैं यहाँ पे सिंगल टीम करता हूँ और इसको टीम टू कर देता हूँ, यहाँ से सेव कर देता हूँ। सेव करने के बाद तो अब आप चाहते हो कि भाई सेम ये जो दूसरा टीम है इसके पास भी गन सेम हो और ये जो मेरे पास जो ये वाला टीम है इसके पास भी गन है वो सेम गन हो। तो आप लोगों ने गन कैसे लगाना है, गन का भी डिवाइस आपको बता देता हूँ। दोनों के पास एक जैसे गन होंगे जैसे वो फाइट के लिए आएंगे। तो यहाँ पे मैं गन के ऊपर आप लोगों ने कौन सा डिवाइस ऐड करना है, Gameplay device में आना है और यहाँ पे ये वाला जो डिवाइस है यहाँ पे लिखा हुआ है एटम इशू डिवाइस, सही है। इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पे यूज़ के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से ऐड कर देना है। अब आप लोगों ने क्या करना है, इसको अपने रिस्पॉन डिवाइस के साथ कनेक्ट करना है। सबसे पहले हम इस चीज़ के अंदर ऐड करते हैं कि भाई जो प्लेयर होंगे उनके पास कौन-कौन से गन होने चाहिए। आप लोगों के इसके सेटिंग में आ जाना है। यहाँ पे आप लोग अगर कौन सा भी लेवल टू का हेलमेट देना चाहते हो वो दे सकते हो और यहाँ पे लेवल थ्री का जो वेस्ट है वो दे सकते हो, वो आपका मर्जी है, ये बैकपैक वगैरह। इसके बाद गन की बात आती है तो भाई आपका मर्जी है कौन सा आप पहला गन देना चाहते हो, एम फोर देना चाहते हो मैं एम फोर रख लेता हूँ और जो दूसरा गन है इसको ग्रोजा कर देता हूँ। इसके बाद अगर आप पिस्टल रखना चाहते हो तो रख लो, वरना इसको डाउन पे रहने दो। और इसके बाद भाई यहाँ पे नीचे है मिली वेपन, मिली वेपन देना चाहते हो तो आप दे दो। इसके बाद नीचे मैन सेटिंग है, बहुत से लोगों को इसके बारे में नहीं पता होता कि भाई अटैचमेंट स्कोप वगैरह कैसे ऐड करें अपने मैप के अंदर। तो यहाँ पे मेन बात है, इसको आप लोगों ने थोड़ा सा समझना है। स्कोप ऐड करने के लिए आप लोगों ने यहाँ पे नीचे आप लोगों को ये जो थ्री का निशान है इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही क्लिक करोगे इसका जो मुंह है वो ऊपर ऊपर की तरफ होगा, तो आपको यहाँ पे जो प्लस आइकन है ये शो होगा। अब क्या करना है, आप लोगों ने प्लस आइकन के ऊपर क्लिक करना है और थोड़ा सा और यहाँ पे नीचे कर देना है। तो दोबारा से आपके पास ये तो तीर का ऑप्शन है, ये आ जाएगा। इसको आप लोगों ने ऊपर की तरफ करना है तो आपको यहाँ पे एटम जो सारे एटम है वो देखने को मिल जाएंगे। अब यहाँ पे क्या होगा कि आप लोग इस प्लस करके एक ही आइटम ऐड कर सकते हो। यहाँ तो पहले आप लोगों ने क्या करना है, अगर आप लोगों ने सिक्स एक्स रखना है तो पहले आप लोग रेड डॉट रख सकते हो। रेड डॉट आप लोगों ने करना है, इसको सेव कर देना है। दोबारा से नीचे आ जाना है आप लोगों ने, दोबारा से प्लस के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे दोबारा से इस तीर को ऊपर करना है और यहाँ से आप लोग कोई और चीज़, यानी कि अगर आप लोग ग्रेनेड रखना चाहते हो तो ग्रेनेड आप अपने मर्जी से एक टीम को आपने कितने ग्रेनेड देने हैं, सही है, दो देने हैं तो दो पे आप यहाँ पे दो टू करके इसको सेव कर देना है। तो यहाँ पे जो चीज़ें आप ऐड करोगे वो जितने भी सारे प्लेयर हैं उनको मिल जाएंगे। आप लोगों ने सिर्फ इसका सेटिंग करना है, सेटिंग मैं आपको लास्ट में बताता हूँ। तो इसके बाद अब आप लोगों ने क्या करना है भाई, अटैचमेंट वगैरह ऐड करना है। तो दोबारा से आप लोगों ने प्लस के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे इस तीर को ओपन करना है और यहाँ से आप लोगों ने अटैचमेंट डालना है, सही है। अब आप लोगों ने कौन कौन से अटैचमेंट डालना है, आप लोगों ने इस तरह एक एक करके अटैचमेंट ऐड करना है। जैसे पहले मैंने इसको ऐड किया, इसको सेव किया, दोबारा से यहाँ पे मैं नीचे गया, प्लस के ऊपर क्लिक किया और इस तीर को ऊपर किया और दोबारा से जो दूसरा अटैचमेंट है वो यहाँ पे मैंने इसको ऐड करके सेव कर दिया। तो इस तरह आप अपने मर्जी से जो स्कोप वगैरह है सारे स्कोप वगैरह डाल सकते हो, मैग वगैरह डाल सकते हो। सिर्फ आप लोगों ने क्या करना है, प्लस करना है। प्लस करने के बाद जैसे ही आप प्लस करोगे इसके बाद ये तीर का निशान को ऊपर करना है और आपके पास ये चीज़ें शो हो जाएंगे। तो एक एक करके प्लस करके आप एक ही आइटम डाल सकते हो, यानी कि एक ही बार आप सारे आइटम नहीं डाल सकते। तो आप लोग प्लस करते जाओ और अपने जो आइटम है वो यहाँ पे ऐड करते जाओ, सही है। इसके बाद सेव कर दो। अब ये आपका हो गया भाई यानी कि आइटम डिवाइस। इससे क्या होगा कि जितने भी सारे बंदे होंगे, जितने भी सारे आपके मैप के अंदर प्लेयर होंगे, उनको जो गने मिलेंगे वो आपने इसके अंदर ऐड करने हैं। यानी कि जितने भी सारे गने आप लोगों ने देने हैं, जो आप लोगों ने स्कोप देना है, कोई सा भी अटैचमेंट देना है, वो आपने इसके अंदर ऐड करना है। जिस तरह मैंने आप लोगों को बताया कि कैसे ऐड होगा, वो आप लोगों ने इसी तरह ऐड करना है। अब आप लोगों ने करना क्या है, ये जो डिवाइस है ना, आप लोगों ने ये रिस्पॉन्ड डिवाइस पे जाना है, इसको कनेक्ट करना है। तो अगर आप कनेक्ट इसको नहीं करोगे तो किसी भी बंदे के पास गन नहीं आएगा। अब कनेक्ट करने का तरीका मैं आपको लोगों को बता देता हूँ। सबसे पहले भाई इसके हम अंदर चले जाते हैं। ये आपका रिस्पॉन्ड डिवाइस है। आप लोगों ने क्या करना है, इसके सेटिंग में आ जाना है और यहाँ पे तीसरे नंबर पे आ जाना है। ये हमारा फर्स्ट है, ये हमारा सेकंड है, ये हमारा थर्ड है, ये हमारा फोर्थ नंबर पे आ जाना है। और यहाँ पे लिखा हुआ है ऐड, सही है, ऐड के ऊपर क्लिक करना है। ऐड के ऊपर क्लिक करने के बाद यहाँ पे लिखा हुआ है एटम इशू डिवाइस, इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे इसको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करना है। नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद एटम इशू कर देना है और इसको ऐड के ऊपर क्लिक करके यहाँ पे सेव कर देना है, सही है, इसको सेव कर देना है। जैसे ही आप सेव करोगे तो आपका जो ये डिवाइस है वो वर्क करना स्टार्ट हो जाएगा। आप देखो यहाँ पे मैंने टीम नंबर वन को जो गन है वो दे दी है, लेकिन टीम नंबर का जो टू का डिवाइस है वो इसको मैंने कनेक्ट नहीं किया एटम इशू के साथ। तो यहाँ पे दोबारा से हम जाते हैं भाई टीम नंबर वन के पास, तो यहाँ पे मैं इसको भी यानी कि कनेक्ट कर देता हूँ। तो आप लोगों ने सिंपल एक ही डिवाइस, ये वाला जो एटम इशू डिवाइस है, आप लोगों ने ये वाला जो एटम इशू डिवाइस है मैं आपको यहाँ से दिखा देता हूँ।
तो यहाँ पे मैं बाहर आ चुका हूँ। तो यहाँ से हम जाते हैं, ये वाला जो आपको एटम इशू डिवाइस यहाँ पे देखने को मिल रहा है, आप लोग जाते हो भाई यहाँ पे। तो ये वाला जो एटम इशू डिवाइस है ये आप लोगों ने एक ही रखना है। आपके पास चार टीमें पांच टीमें, आप लोगों ने क्या करना है, रिस्पॉन डिवाइस के साथ उसका सेटिंग कर लेना है, तो सब लोगों के पास जो गन है वो आ जाएगा। अब इसके अंदर एक और भी सेटिंग आप लोगों ने करना है, इसके सेटिंग में आ जाना है और ये आप लोगों को जो ऊपर लिखा हुआ है क्लियर ऑल एटम, सही है, इसको आप लोगों ने क्या करना है, क्लियर बैकपैक सप्लाई करना है, वरना जो गन है वो बार बार रिफ्रेश होगा। तो आप लोगों ने इसको क्लियर बैकपैक सप्लाई पे करके इसको सेव कर देना है। अब दोबारा से हम जाते हैं भाई ये वाले डिवाइस के अंदर, सही है, इसको हमने लिंक किया था, जो दूसरा डिवाइस है इसको हमने लिंक नहीं किया, तभी हमारे पास जो गन है वो नहीं आ रहा था। तो दोबारा से हम जाते हैं इस डिवाइस के पास, दोबारा से आ जाना है इस डिवाइस के पास और यहाँ पे आप अंदर चले जाते हैं भाई, दरवाज़ा यहाँ पे दिखता ही नहीं है। तो यहाँ पे आने के बाद आप लोगों ने करना क्या है, इसके सेटिंग में आ जाना है और यहाँ से आप लोगों ने चौथे नंबर पे आ जाना है। ये देखो लिंक नहीं किया हुआ, ऐड के ऊपर क्लिक करना है। ये वाला जो डिवाइस है इसको आप लोगों ने क्या करना है, यहाँ से क्लिक करना है, नीचे नेक्स्ट का बटन है, नेक्स्ट करना है और यहाँ पे लिखा हुआ है एटम इशू, सही है, इनेबल डिवाइस नहीं करना है, एटम इशू के ऊपर क्लिक करके ऐड करना है और इसको सेव कर देना है। अब आपका जो मैप है वो रेडी हो चुका है। इस तरह आपका जो मैप है वो स्टार्ट होगा। ये देखो पब्लिक, तो ये जो गन है मेरे पास आ चुके हैं और यहाँ पे आपका जो ये वाला मैप है वो इस तरह स्टार्ट होगा। अब मैंने जो गन वगैरह डाले हैं वो मेरे पास आ चुके हैं, लेकिन जो एमओ शेमो है इसका आप लोगों को बता देता हूँ कि अनलिमिटेड एमओ कैसे करने हैं। अब यहाँ पे जो सामने टीम होगा उसके पास भी गन होगा और आपके पास भी गन है वो यहाँ पे शो हो रहा है। तो अब आप लोगों ने करना क्या है, यहाँ से हम दोबारा से यहाँ पे आ जाते हैं। तो अब आप लोगों ने क्या करना है, आप चाहते हो कि भाई दोनों टीमों के पास जो एमओ वगैरह है वो अनलिमिटेड हो और ये जितने भी दफ़ा मरे वो दोबारा से यानी कि रिस्पॉन होते जाए। तो आप लोगों ने क्या करना है, ये वाला जो सेटिंग है इसके अंदर जाना है। आप लोगों ने जितने टीम रखे हुए हैं यहाँ पे लिखा हुआ है मैक्सिमम नंबर ऑफ टीम्स, आप लोगों ने अगर दो टीमें रखे हैं तो आप लोगों ने टू के ऊपर यहाँ पे क्लिक करना है और यहाँ पे नीचे इसको भी आप लोगों ने टू कर देना है। और यहाँ पे लिखा है maximum number of team size, अगर आप टू we to का रखना चाहते हो तो यहाँ पे टू लिखना है, अगर आपका फोर we four का है तो यहाँ पे चार करना है और इसको आप लोगों ने नीचे को वन पे ही रहने देना है। और यहाँ पे जो नेक्स्ट सेटिंग है वो यहाँ पे लिखा हुआ है मैक्सिमम नंबर ऑफ राउंड्स, आप कितने राउंड लगाना चाहते हो अपने मैप के, तो आप दो करना चाहते हो तो दो कर लो। इसके बाद लिखा हुआ है सिंगल राउंड ड्यूरेशन, कितने राउंड है ये आपको मैंने पिछले वीडियो में सारा एक्सप्लेन कर दिया है। अगर आप लोगों ने वीडियो नहीं देखा तो नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर आप लोगों को लिंक मिल जाएगा। तो पब्लिक आज के वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया कि आप मैप कैसे बनाओगे, कैसे अपने टीम मेंबर्स को, कैसे टीम्स को सेट करोगे, सही है, सारा कुछ बता दिया। बाकी जो वीडियोज़ है जिसने मेरे वीडियो पिछले वाले नहीं देखे कि डिवाइस सेटिंग और कैसे आप लोगों ने टीडीएम का मैप बनाना है क्लासिक का, तो यार मेरा जो वीडियो है उसका लिंक आप लोगों को दोनों का डिस्क्रिप्शन बॉक्स से मिल जाएगा, वहां से जाके आप लोग देख लो, सही है। अब आप लोगों ने पब्लिश कैसे करना है मैप को, पब्लिश करने का बहुत ही आसान तरीका है। जैसे मैंने यहाँ पे आप लोग अपने क्रिएशन में जाओगे तो यहाँ पे आपके जो मैप है वो आपको देखने को मिल जाएंगे।
आप लोगों ने क्लिक करना है, यहाँ से अपना जो मैप है उसका नेम वगैरह दे देना है, जो सा भी मैप है। इसके बाद डिस्क्रिप्शन ऐड करना है। यहाँ से आप लोग डिस्प्ले पिक्चर ऐड कर सकते हो। जैसे ही साइड पे आपको वहाँ पे कैमरे का ऑप्शन मिलता है, आप लोग वहाँ से फ़ोटो वगैरह खींच सकते हो। अगर नहीं लगाओ तो मसला नहीं। इसके बाद यहाँ पे फ़ोटो लगा के आप इसको यहाँ से पोस्ट का ऑप्शन है वो आपके पास आ जाएगा, इसको आप लोगों ने पोस्ट कर देना है, सही है। तो आपका जो मैप है वो चला जाएगा अंडर रिव्यू। उसके बाद आप लोगों को अगर आपका मैप यानी कि एक्सेप्ट हो जाता है तो आपको यहाँ पे जो मैप है वो शो हो जाएगा। तो पब्लिक आज का यही वीडियो था। अगर वीडियो पसंद आया, अगर कोई भी बात अभी भी रहन हो तो नीचे कमेंट करें, आपका भाई नेक्स्ट वीडियो उसके ऊपर बना देगा। तो मिलते हैं एक और नई ब्रांड वीडियो के साथ। आज के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज़ दोस्तों।